सिरोही मुख्यालय से 20 किलोमीटर दूर मामावली गांव पड़ता है। डोडवा वाया आते हैं वहां और मामावली गांव की इस पहाड़ी के पास, पहाड़ी के ऊपर, या यूं कहें कि जंगल में, या यूं कहें कि जहां पहले मामावली गांव था, आज हम श्री पोमती माता जी के दर्शन करेंगे। श्री पोमती माताजी का मंदिर बिल्कुल शांत और एकांत में पहाड़ी के ऊपर ये मंदिर है। बहुत ही खूबसूरत मंदिर है, एकांत है और बहुत चमत्कारी मंदिर इसको मानते हैं, या यूं कहें कि लोगों की बहुत गहरी श्रद्धा है। आ, आ, भक्त बता रहे थे कि आज भी माताजी हाजिर रहती हैं। अगर यहाँ कोई भी श्रद्धा से आते हैं तो उनकी मनोकामना को पूर्ण करती है। इस मंदिर की बड़ी रोचक कहानी है। आ, मंदिर, मूल मंदिर तो पहाड़ी की उस चोटी के ऊपर है, आ, लेकिन चूंकि पहाड़ी के बहुत ऊपर है, वहाँ कम लोग चढ़ पाते हैं, इसलिए नीचे भी माताजी का मंदिर है। श्री पोमती माताजी का मंदिर चूंकि जंगल में है तो स्वाभाविक रूप से जंगली जानवरों का भी यहाँ रहता है, पशु पक्षियों का। और भक्तों ने ये इस तरह की व्यवस्था की है कि पानी मिल सके उनको, दाना पानी मिल सके। और ये इस विशाल हम ओरण को भी देखेंगे, लेकिन हमारा पहला लक्ष्य है कि हम माँ के दर्शन करें, मंदिर में भावपूर्ण दर्शन करें। यहाँ मंदिर में महात्मा जी विराजते हैं, श्री सीताराम जी महाराज, और रहते हैं तो इनकी रहने की व्यवस्था भी है जो गांव वालों ने और भक्तों ने इस तरह से की हुई है। लेकिन मंदिर बहुत ऐतिहासिक है, बहुत खास है। श्री पोमती माताजी का मंदिर कहते हैं मूल मंदिर उस पहाड़ी की उस चोटी के ऊपर है, गुफा के अंदर, जहां कोई कंस्ट्रक्शन का कार्य नहीं हुआ। और इसमें उधर से सिंदरस से भी लोग आते हैं और इधर से भी चढ़ते हैं। <clears throat> श्री पोमती माताजी का मंदिर। हम श्री पोमती माताजी के दर्शन करें जो यहाँ सदियों से विराजमान हैं। श्री पोमती माता जी, श्री भैरव जी, श्री काला भैरव, श्री गोरा भैरव, और यहाँ कई प्रतिमाएं हैं। लेकिन ये मंदिर का कुछ सालों पहले, कुछ दशकों पहले जब जीर्णोद्धार हुआ तो नई मूर्ति की स्थापना की गई और ये प्राचीन मूर्तियां हैं। यहाँ के बारे में बहुत सारी कहावतें होंगी, लेकिन कहते हैं 400-500 साल पहले अचानक माताजी का अनुभव हुआ। एक कोई भक्त या कोई पशुपालक ऊपर पहाड़ी के ऊपर जाता है, वहां पानी नहीं होता और वो प्यास से उसको लगती होगी, और तो उस वक्त माता जी प्रकट होती हैं और उनको पानी पिलाती हैं। माँ तो सर्वशक्तिमान है, सक्षम है और माता जी के लिए कुछ भी कार्य असंभव नहीं है। और माता जी और उसी से जुड़ा हुआ ये श्री पोमती माता जी का नाम रखा, वहाँ स्थापित हुई पहाड़ी के ऊपर श्री पोमती माता जी। अब यहाँ के बारे में कई कहावतें हैं कि यहाँ ये एक हम ओरण देख रहे हैं, हम इसको दिखाना चाहेंगे आपको कि ये ये जो विशाल हम ओरण देख रहे हैं, कहते हैं यहाँ पहले गांव था, गांव हुआ करता था और गांव हम देख सकते हैं अभी गांव उधर चला गया। और संसार का भी एक ये चक्र होता है कि आज जहां हम शहर या गांव देख रहे हैं, संभवतया वहां कभी जंगल रहा होगा और ये भी हो सकता है कि उसके बाद कभी जंगल हो। ये सृष्टि का क्रम है, चक्र है जो हम देखते हैं। ये यहाँ हम विशाल ओरण देख रहे हैं, ऊन जिसको हम कहते हैं, और इसका नाम भी माता जी का ऊन है। लेकिन जानकार बताते हैं कि मामावली गांव आज से 400-500 साल पहले यहीं था, इसी जगह था, या यूं कहें कि माता जी के बिल्कुल नज़दीक था। दो तीन और कहावतें हैं। चौदस के दिन यहाँ मेला लगता है। चौदस के दिन इस गांव के कोई भी पशुपालक, कोई भी पशुपालक अपने पशु का, अपने गाय का, भैंस का, बकरी का या जो भी पशुधन है उसका दूध बेच नहीं सकते, बेचते नहीं। ये विश्वास की पराकाष्ठा है कि उसको बेचते नहीं और उसको भले पड़ोसी को देंगे, उसको दान कर देंगे, कि खाएंगे पिएंगे या कोई खीर बनाएंगे, खीर खिलाएंगे, जो भी कुछ करेंगे। लेकिन माँ का ऐसा वरदान है, माँ का ऐसा आ, आ, कुछ संदेश है और जिसको गांव वाले बखूबी निभाते हैं। और इसके साथ एक ये बात और बताई कि अगर कोई व्यक्ति इसको फॉलो नहीं करता है तो उसका इसको एक तरह से चमत्कार या एक तरह से उसको परिणाम मिल जाता है और वो और इसको हंड्रेड परसेंट फॉलो होता है। दूसरी बात यहाँ हमने देखी है कि जो जिसको हम ऊन कह रहे हैं, जिसको हम ओरण कह रहे हैं, या हम इसको देववन कह सकते हैं, जो देव स्थानों के नाम पे होते हैं, इस स्थान से कोई हरी लकड़ी का तिनका भी नहीं ले जाता। ये एक दूसरी बड़ी बात है। और अगर कोई ले जाता है या ले जाने की चेष्टा करता है तो माता जी का ऐसा प्रकोप है, ऐसा चमत्कार है कि उसको ऐसा फील होता है और वो उस डर से, भय से। तो हम कभी-कभी देखते हैं कि अगर हमको जंगल बचाने हैं तो कहीं न कहीं ये देव स्थानों की हमको शरण जाना पड़ेगा। यहाँ हमारे साथ भाई लोग हैं जो इसी गांव से है, महाराज जी हैं जो श्री सीताराम जी महाराज जो यहीं विराजते हैं, यहीं रहते हैं, यहीं भजन करते हैं। और इन स्थानों का एक महत्व हम देखते हैं। देखिए, सृष्टि को चलाने वाली कोई सत्ता है। हमको एक बात आज समझ लेनी चाहिए कि ये सृष्टि किसी सत्ता से चल रही है और उस सत्ता का नाम हम ईश्वर मानते हैं, उस सत्ता का नाम चैतन्य ऊर्जा मानते हैं, या उस सत्ता का जो भी नाम दें, ईश्वर, गॉड, खुदा, फादर, जो भी है, लेकिन उस सत्ता से हमको जुड़ा रहना जरूरी है, या उस सत्ता से हम जुड़े रहेंगे या जुड़े रहते हैं तो उसका हमको लाभ होता है। यहाँ हम श्री पोमती माता जी के दर पे खड़े हैं। हमारे पास भाई साहब हैं जो इसी गांव के हैं। आपके क्या कहेंगे भाई साहब, आपका शुभ नाम क्या है?
भैरू सिंह।
भैरू सिंह जी, आप मामावली के हैं।
हाँ, मामा
चलिए, पहले तो हम माँ को नमन करते हैं। क्या क्या है यहाँ का, क्या इतिहास आप जानते हैं?
ये सर छः सौ साल पहले से पुराना से पुराना मंदिर है। पहले यहाँ
ओ हो, मतलब छह दशक हो, छह सदियां बीत गई।
हाँ हाँ।
जी
और इधर पहले पुराने ज़माने में इधर रहते थे। बाद में उसमें वो छोड़ के बाद गांव गया।
हाँ, ठीक बात है।
बाद में हाँ, इधर माता मंदिर इधर था, ऊपर नहीं जा, जा सकते तो बाद में ऊपर से माता नीचे आए।
हाँ, एक जी माता ने कहा भाई तुम आलसी हो रहे हैं तो चलो मैं ही आ जाती हूँ, ये ठीक बात है।
हाँ हाँ तो इधर भी नहीं आ रहे गांव वाले तो वहाँ नदी के वहाँ कोने गए वहाँ भी नहीं आ रहे तो ठेठ गांव में गए माता जी।
आ, तो और आगे सर गई। अरे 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 भाई देखिए, अब ये हमारा दुर्भाग्य है कि हम बहुत आलसी होते जा रहे हैं।
हाँ हाँ
और और क्या यहाँ का आ, पानी पिलाया माँ ने वहाँ ऊपर, और यहाँ इधर से चोर डाकू भी मतलब आ, आ, कोई
हाँ माँ ने पिलाया। हाँ कोई चोरी करे तो अंधा हो जाता है।
अच्छा, ये चमत्कार है माँ के, चमत्कार है।
हाँ कोई इधर से कोई लेके जाए ना तो इधर जाए अंधा होता, वापिस उधर चीज रख के जाए तो वापिस दिखता।
हाँ हाँ, रख के जाएगा तो ठीक हो जाएगा।
हाँ ऐसा।
चलिए, बहुत और क्या विशेष बात क्या है भाई साहब, यहाँ कोई मेला भी लगता है?
हाँ चौदस के दिन मेला लगता है।
हर चौदस के दिन मेला लगता है, उजवाली चौदस के दिन पूरा गांव आता है।
हाँ आजू वाले चौदस का दिन मेला। हाँ पूरा गांव वाले
दूध चढ़ाने आते हैं।
भाई हम इतना मान सकते हैं कि गांव की ये श्रद्धा है और हम किसी आध्यात्म के माध्यम से या आध्यात्म की डोरी से अगर बंधते हैं सूत्र में तो ये आध्यात्म की एक तारीफ है और हमको इस तरह के मंदिरों में एक आस्था होनी चाहिए। और श्री पोमती माताजी का मंदिर चूंकि ऊपर है मूल मंदिर, लेकिन नीचे है और भी नीचे आप जैसा बता रहे हैं, तो हम सब और क्या विशेष क्या कहेंगे आप?
और हाँ बस इधर हर चौदस के दिन हाँ तो इधर दर्शन करने के लिए आते हैं।
बस आप आते हैं यहाँ, आप भले मुंबई रहें, मद्रास रहें, जहाँ भी रहें, तो हम सब मिलके जय बोलेंगे।
हाँ।
बोलो पोमती माता की जय, बोलो बस्ती माता की जय, और बोलो आज के आनंद की जय।
माँ की जय हो। माता की जय हो। देखे आनंद की जय हो।